ये आशा वर्कर, आंगनवाड़ी वर्कर होते हैं, मैंने कहा उनको अच्छे से अच्छे कपड़े चाहिए उनके लिए। और मैंने उस समय जो हमारे यहाँ टीम थी, मैंने कहा एयर होस्टेस से भी अच्छे कपड़े आशा वर्कर और आंगनवाड़ी वर्कर के होने चाहिए।
हेलो नमस्कार, आप देख रहे हैं वर्ल्ड रिपोर्ट। इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जुड़ रहे हैं तमाम वर्ग के महिला कर्मचारियों को लेकर बड़ी खबर है। सबसे पहले आपको बता दें कि पीएम नरेंद्र मोदी जी स्टेज से लाइव आकर के उन्होंने ऐलान कर दिया है कि महिला कर्मचारियों को बेहतर फैसिलिटी ही नहीं बल्कि एक एयर होस्टेस को मिलने वाली तमाम सुविधा मिलेगी। आप तमाम महिला कर्मचारी, चाहे आशा कार्यकर्ता हो, आंगनवाड़ी सेविका हो, आशा फैसिलिटेटर हो, वैक्सीन कुरियर हो, ममता दीदी हो, जीविका दीदी हो, तमाम सेविका सहायिका सहित जितने भी रसोईया की बहनें हैं उन सभी को लेकर के सरकार का ये बड़ा ऐलान जो है आप तमाम महिला कर्मचारियों की जिंदगी में परस्पर बदलाव लाने को लेकर के काम करेगी। आप तमाम महिला कर्मचारियों को बता दें कि लगातार आप लोग सरकार से मांग कर रहे हैं कि हम लोगों को उचित मानदेय के तौर पे सरकार कम से कम अठारह हजार रुपये मांग तो आप लोग पच्चीस से छब्बीस हजार रुपये कर रहे थे, लेकिन आप लोगों को लेकर के कहीं ना कहीं जो सुप्रीम कोर्ट की सक्रियता है कि आप लोगों को अठारह हजार रुपये अभी के समय में मिले, जिसको लेकर के पीएम नरेंद्र मोदी स्पष्ट रूप से कह दिए हैं कि बेहतर फैसिलिटी यानी कि एयर होस्टेस से आप लोगों का कंपैरिजन कर दिए हैं, जिससे आप लोग भी एक नई ऊंचाई को जो है उड़ान देंगे। तमाम महिला कर्मचारियों को बता दें कि आप लोगों को बेहतर फैसिलिटी को लेकर के सरकार जिस दिशा में काम कर रही है, साथ ही आपको बताते चले कि 2011 से जो आप लोगों के श्रमिक में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। साथ ही आप लोगों के मानदेय अठारह हजार रुपये निर्धारित हो और राज्य और केंद्र मिला करके ये आप लोगों को राशि देने को लेकर के आवंटित होगी। तमाम महिला कर्मचारियों को बता दें कि लगातार आप लोगों को लेकर के जो है पत्र भी सौंपने का काम हुआ है और पत्र ही नहीं बल्कि जो ये देश में अभी माहौल चल रहा है उस माहौल में सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि महिला कर्मचारियों को लेकर के हमारी सरकार काम करेगी। और सरकार इस बात को भी लेकर के बोल दिया है कि जब महिला कर्मचारी, क्योंकि अभी आचार संहिता लग चुका है, अभी कोई भी फैसला सरकार अगर लेती है तो वो ज्यादा दिन के लिए मान्य नहीं होगा, जिसको लेकर के पीएम नरेंद्र मोदी ने स्पष्ट रूप से कह दिए हैं कि महिला कर्मचारियों को उनके जो हक का है वो मिलेगा, चाहे वो उचित वेतन हो, एनपीएस हो, मेडिक्लेम पॉलिसी हो, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस हो, सप्ताह में छुट्टी हो, राष्ट्रीय छुट्टी हो, ईपीएफओ हो, ईएसआई हो, अनुकंपा हो, सहित ग्रेचुएटी और रिटायरमेंट हो। क्योंकि ग्रेचुएटी और रिटायरमेंट को लेकर के आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट आप लोगों के साथ खड़ी है। जहां तक की बात हम आपको बताते चले कि आप लोगों को लेकर के पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने स्पष्ट कर दिया था कि महिला कर्मचारियों को अठारह हजार का रास्ता सुप्रीम कोर्ट ने फिक्स कर दिया है और इसको लेकर के सरकार जल्द से जल्द ऐलान करे। लेकिन आपको बताते चले कि स्पष्ट रूप से यह भी लिखा हुआ था नोट में कि जब संघ के अध्यक्ष जो है इस पेपर को ऊपर केंद्र और राज्य में भेजेंगे तो चार महीने का जो प्रक्रिया है उसके बाद ही इसे लागू किया जाएगा। इस तरह का बात था जिसको लेकर के पीएम नरेंद्र मोदी ने हाईटेक बनाने को लेकर के आप लोगों के हितों में ऐलान भी कर दिया है। तो साथ ही आपको बताते चले कि ऐलान करने से कुछ भी नहीं होता है, अभी चुनावी माहौल है तो सरकार बड़े-बड़े वादे करेंगे, इसीलिए क्योंकि लोकसभा चुनाव 2024 जैसे जैसे नजदीक आ रही है, तमाम राजनीतिक पार्टी जो है आगे आकर के जो है बढ़ चढ़ करके वो बड़े बड़े ऐलान कर रहे हैं। लेकिन जब सरकार को मानदेय देने की बात आती है तो सरकार अपने बैकफुट पर चली जाती है। जब ऐलान करने की बात आती है, ऐलान करने में क्या जाता है, लेकिन उसे केंद्रीय कैबिनेट में प्रस्तावित कर उसे मोहर लगाने का जो जब बारी आती है तो सरकार अपने बैकफुट पर चली जाती है, अपने फाइनेंशियल कंडीशन को देखती है। लेकिन आप तमाम महिला कर्मचारियों को बता दें कि आप लोगों को लेकर के सरकार को ऐलान करना होगा, क्योंकि जिस प्रकार से आप लोग तमाम राज्यों को छोड़ करके धरना प्रदर्शन आचार संहिता से पहले कर रही थी, उसको सरकार कभी नजरअंदाज नहीं कर सकती है, क्योंकि यही महिला है जो दुर्गा का भी रूप लेना जानती है। तो इसीलिए हम कहना चाहते हैं तमाम जो महिला कर्मचारी हैं जो लगातार अपने कर्मों निष्ठा से काम कर रही हैं, किस तरह से आप लोगों ने कोरोना के समय में भी अपना अहम योगदान दिया, इस बात को कभी देश नहीं भुला सकती है। और देश ही नहीं बल्कि विदेश में भी इस बात का डंका जोरों शोरों से बजता है। और इस बात का अहम प्रूफ जो है हमने आपको दिया है, कई खबरों में दिया है, जिसमें डब्ल्यू एच ओ ने आप लोगों को लेकर के यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने आप तमाम महिला कर्मचारियों को लेकर के कॉम्प्लीमेंट्स देने का काम किया। ये सबसे बड़ी बात हो जाती है कि महिला कर्मचारी देश के जो है एक बहुत बड़े नींव को रखते हैं। जिस समय में कोई मरीज के संपर्क में नहीं जाता था, उस समय जो है महिला कर्मचारी ऐसी थी जो जा करके और मरीजों के संपर्क में जा करके वैक्सीन लगाने का काम करती थी, उनका देखरेख करती थी। उस समय को सरकार नहीं भूल सकती है। महिला कर्मचारियों के हितों में सरकार को ऐलान करना होगा, क्योंकि झूठे वादे से महिला कर्मचारी पक चुकी है और सरकार को अब निर्णय लेना होगा कि महिला कर्मचारियों के हितों में और महिला कर्मचारियों की जो मांग है, जो 18 सूत्री मांग है, उसको लेकर के जो है वो लोग लगातार सक्रियता दिखा रही हैं। उन्होंने स्पष्ट रूप से कह दिया है कि हम लोगों को आयुष्मान कार्ड का झांसा नहीं चाहिए। यह आयुष्मान कार्ड सरकार हम लोगों को देने का काम की है, उससे अच्छा हम लोगों को सरकार मानदेय जो अठारह हजार रुपये है, छह सौ रुपये प्रतिदिन के हिसाब से सरकार अगर हम लोगों को देने का काम करेगी तो इससे हम लोगों का गुजर बसेरा अच्छे से चलने लगेगा। साथ ही महिला कर्मचारियों ने सरकार को कहा है कि महिला कर्मचारियों की जो एकता है और महिला कर्मचारी जो लगातार अपने कर्मों निष्ठा से काम करती है, उससे सरकार को अगर नहीं, अगर सरकार उस पर अपने अमल को तेज की और सरकार नहीं अगर उचित मानदेय के रूप में छह सौ रुपये प्रतिदिन के हिसाब से देती है तो सरकार को अगली चुनाव में नहीं बल्कि इस चुनाव में दिखाने का काम करेंगे। और सरकार ने तो ये भी कह दिया है कि अभी हम आप लोग को हाईटेक बनाने का काम करेंगे, लेकिन आपको बता दें कि जब तक आदर्श आचार संहिता रहेगा आप लोग के कामों में गति ही नहीं आएगा, रफ्तार नहीं आएगा। इसीलिए क्योंकि आदर्श आचार संहिता से आप लोग के काम में थोड़ा सा इफेक्ट पड़ेगा, आप लोगों के कामों में थोड़ा सा इफेक्ट नहीं पड़ेगा बल्कि जो बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि जितने भी कर्मचारी हैं, जो बड़े बड़े पदाधिकारी हैं, उन सभी को चुनावी ड्यूटी में लगाया गया है, जिसके बाद जो है आप लोग के कामों में कहीं ना कहीं जो हो रहे थे कार्य उसको रोक दिया गया है। इसीलिए क्योंकि जब तक चुनाव हो रहे हैं तब तक कोई भी फैसला लेना सहज नहीं है और फैसला जो भी होगा आदर्श आचार संहिता के पीरियड में जो भी फैसला होगा उसको जो है मान्यता नहीं दी जाएगी। इसी को लेकर के जो है इलेक्शन कमीशन ने भी स्पष्ट रूप से तमाम अधिकारियों को चुनावी ड्यूटी में लगा देने का काम किया है। लेकिन महिला कर्मचारियों को कहना चाहते हैं कि आप लोगों की जो मांग है उस मांग पर सरकार को अमल करना पड़ेगा और आप तमाम महिला कर्मचारियों को उचित मानदेय के रूप में अठारह हजार रुपया, साथ ही न्यू पेंशन स्कीम से भी आप लोगों को सरकार जोड़ने का काम करे, जो कि आप लोगों की बुढ़ापा का एक कह सकते हैं कि ये बुढ़ापा का बहुत बड़ा पूंजी होगा आप लोगों के लिए। लेकिन आप तमाम महिला कर्मचारियों को बता दें कि आप लोगों के हितों में लगातार मीडिया ट्रायल चलाने से, आप लोगों की बाइट लेकर के लगातार चलाने से आप लोगों के हितों में बहुत बड़ा ऐलान हो सकता है। तो तमाम महिला कर्मचारियों को कहना चाहते हैं कि आप लोग जिस कर्मोनिष्ठा से काम कर रहे हैं अपने कार्य को करते रहें, महिला कर्मचारियों की जीत होगी और बिल्कुल जीत होगी, क्योंकि 2018 की जो कमेटी थी, 19 की कमेटी जो थी, उन्होंने आप लोगों के समय में उस समय बारह हजार रुपया माना था। अभी तो आठ साल बीत चुके हैं, अभी तो पांच साल बीत चुके हैं और पांच साल आठ साल बीत चुके हैं और अभी तक आप लोगों के मानदेय में कोई वृद्धि नहीं हुई है, जिसको लेकर के 6 नवंबर की कमेटी ने आप लोगों के हितों में जो है कम से कम जो है बीस हजार यानी कि 18 से बीस हजार रुपए की करीब जो है आप लोगों को मिले, इसको लेकर के लगातार जो है अपने हितों से काम कर रही है। लेकिन आपको बता दें कि 2019 वाली कमेटी की जो बात है उसको तो सरकार छोड़ देने का काम किया, इसीलिए क्योंकि सरकार ने कोरोना का झांसा दिया कि अभी सरकार की जीडीपी जो है गिर चुकी है, सरकार की हालत अभी खराब हो चुकी है, वित्त विभाग की हालत खराब हो चुकी है, इसीलिए महिला कर्मचारियों के हितों में सरकार ऐलान नहीं कर सकती है, उस फाइलों को वहीं पर दबा दिया गया। लेकिन आपको बताते चले कि पांच साल छह पांच साल के बाद जो कमेटी बनाई गई है उस कमेटी ने आप लोगों के हितों में कम से कम जो है अठारह हजार की राशि उन्होंने भी माना है, क्योंकि इस कमरतोड़ महंगाई में आप लोग को इतने रुपए से क्या हो सकता है।